Hello friends, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे और मैं भी बहुत बढ़िया हूं। गाइज यहां पर देखिए हमने कुछ सेंटेंस लिए हैं, वर्ड लिए हैं, जैसे है मन मिलना, बनना, जमना। अब इसका क्या तात्पर्य है, तो अक्सर हम लोग बोलते हैं कि मेरी और तुम्हारी जहां बहुत अच्छी बनती है, या फिर जमती है, जमना, या तो फिर बनना। अक्सर हम लोग बोलते हैं कि उसकी और तुम्हारी बहुत अच्छा बनता है, ठीक है, या इसलिए तुम ही बनो, तुम्हारी और उसकी बहुत अच्छी जमती है, इसलिए जाओ भाई तुम ही कुछ करो, ठीक है। इस तरह से है कि मन मिलना, बनना या जमना। नेक्स्ट वाला है सवाल ही पैदा नहीं होता है। सवाल ही पैदा नहीं होता है से तात्पर्य है कि अक्सर हम लोग सुनते हैं, बोलते हैं, ठीक है, कि इसमें रोने वाला सवाल ही पैदा नहीं है, ठीक है, इसमें पूछने का सवाल ही पैदा नहीं होता है, इसमें हंसने का सवाल ही पैदा नहीं होता है, इसमें वहां जाने का सवाल ही पैदा नहीं होता है। अक्सर ऐसा हम सुनते हैं। फिर है लगे रहना, तुम सिर्फ पबजी खेलने में लगे हुए हो, वो हमेशा खेलने में ही लगा रहता है। अरे यार तुम तो हमेशा सोने में ही लगे हो, बोलते हैं कि नहीं बोलते हैं? बोलते हैं। फिर है चाहे कुछ भी हो जाए, चाहे कुछ भी हो जाए मैं उसे पीटूंगा, चाहे कुछ भी हो जाए मैं अंग्रेजी सीखूंगा, चाहे कुछ भी हो जाए मैं वहां जाऊंगा, चाहे कुछ भी हो जाए मैं यह काम करूंगा। तो इस तरह से गाइस बहुत सारे ऐसे सेंटेंस बोले जाते हैं। फिर है बस यही बाकी था, तात्पर्य है कि बस यही बाकी था, बस कहने को ही बाकी था, बस यही देखना बाकी था, बस तुमको यही कहना था, अक्सर ऐसे बोले जाते हैं। तो गाइस ये जो टोटल हमारे पांच वर्ड हैं, इसको अंग्रेजी में हम सेंटेंस में बोलना हो तो हम कैसे बोलेंगे? तो चलिए आज के वीडियो में हम लोग यही सब पर डिस्कस करते हैं और जानते हैं कि इसको अंग्रेजी में हम कैसे बोलेंगे। आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ ही साथ वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा।
Please subscribe my channel for latest video.
इसका जो अंग्रेजी होता है वो होता है गेट अलोंग विथ। मन मिलना, जमना या बनना, इसको अंग्रेजी में हम बोलते हैं गेट अलोंग विथ। अब देखिए एग्जाम्पल में हम कैसे बोलेंगे, सेंटेंस में कैसे बोलेंगे, तो मेरे अपने पड़ोसियों से नहीं बनती। सिंपल सी बात है, हम बोल देंगे I don't get along with my neighbours. ठीक है गाइस, तो देखिए बहुत इजी है, मेरी अपने पड़ोसियों से नहीं बनती, क्या बोलेंगे हम लोग, I don't get along with my neighbours. Next वाला एग्जांपल है कि मेरी अपनी मां से बहुत जमती है। I hope कि आपकी भी मां से बहुत जमती होगी, हर किसी की मां से हर किसी को जमता है, ठीक है। तो मेरी अपनी मां से बहुत जमती है तो क्या बोलेंगे, I get along with my mother too much. ठीक है, मेरी मां से बहुत जमती है, बोल देंगे I get along with my mother too much. अब नेक्स्ट वाला एग्जाम्पल है उसकी अपनी पत्नी से नहीं जमती या नहीं बनती। ठीक है, तो कैसे बोलेंगे, he doesn't get along with his wife. ठीक है, कितना इजी है, एकदम सिंपल है। तो कुल मिलाकर यह हुआ कि मन मिलना, बनना, जमना, इसको हम लोग बोलते हैं get along with. Guys next वाला हमारा है सवाल ही पैदा नहीं होता है। अक्सर हम लोग बोलते हैं कि बोलने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता है, ठीक है, वहां जाने का तो सवाल ही पैदा नहीं हो सकता है, झूठ बोलने का सवाल ही पैदा नहीं होता है, मरने का सवाल ही पैदा नहीं होता है। तो इस तरह से बहुत सारे सेंटेंस बोले जाते हैं। तो ये हमारा सवाल है यहाँ कि सवाल ही पैदा नहीं होता है। अब इसको कैसे बोलेंगे, तो इसका जो होता है गाइस वो बोलते हैं हम लोग नो क्वेश्चन राइजेज। आपका ये बोलेंगे हम लोग, यहां पर है सवाल ही पैदा नहीं होता है, इसको अंग्रेजी में हम बोलेंगे नो क्वेश्चन राइजेज। अब यहां देखिए एग्जांपल के अकॉर्डिंग देखते हैं कि बोलने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता है। सिंपल सी बात, बहुत सिंपल है, सवाल ही पैदा नहीं होता है तो हम बोल देंगे नो क्वेश्चन राइजेज। अब का चीज का सवाल नहीं पैदा होता है तो बोलने का, तो हम बोल देंगे टू स्पीक। बोलने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता है, इसको हम बोलेंगे no question rises to speak. अब देखिए नेक्स्ट वाला है वहां जाने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता है, तो हम बोलेंगे no question, no question rises to go there. वहां जाने का सवाल ही पैदा नहीं होता है, no question rises to go there. अब देखिए नेक्स्ट वाला है झूठ बोलने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता है। सिंपल सी बात है, बोल देंगे no question rises to tell a lie. देखिए कितना सिंपल है, झूठ बोलने का सवाल ही पैदा नहीं होता है, no question rises to tell a lie. अब एक और नेक्स्ट वाला है कि मरने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता है, तो क्या बोलेंगे, no question rises to die. तो देखिए इस तरह से काफी सिंपल है। इस तरह से आप बोल सकते हैं कि सवाल ही पैदा नहीं हो सकता है, उसको होता है नो क्वेश्चन राइजेज। ठीक है, अब आगे का बोलना, लिखना, पढ़ना, उठना, बैठना, हंसना, रोना, जो भी होगा उसका हम इन्फिनिटिव लगा देंगे, यानी कि टू प्लस we one. ठीक है, बोलने का सवाल ही पैदा नहीं होता है, no question rises to speak. तो गाइस इस तरह बहुत सारे सेंटेंस आते हैं जो कि हम काफी इजीली तरीके से बोल सकते हैं। गाइस नेक्स्ट वाला हमारा है वो ये है, क्या है, लगे रहना। ठीक है, जैसे टीवी देखने में लगे रहना या कुछ काम करने में लगे रहना, तो जो लगे रहना होता है वो होता है इंगेज्ड इन। क्या बोलेंगे, लगे रहना के बोलेंगे इंगेज्ड इन। अब आइए एग्जाम्पल के अकॉर्डिंग देखते हैं। जैसे वह टीवी देखने में लगी हुई है, सिंपल सी है, क्या बोलेंगे, she is engaged in watching TV. ठीक है, तो वह टीवी देखने में लगी हुई है, she is engaged in watching TV. Next वाला है हम अंग्रेजी सीखने में लगे हुए हैं, सिंपल सी बात है, बोल देंगे we are engaged in learning English. हम लोग अंग्रेजी सीखने में लगे हुए हैं, we are engaged in learning English. अब देखिए नेक्स्ट वाला है वह फोन चलाने में लगी हुई है, तो क्या बोल देंगे इसको हम लोग, she is engaged in operating phone. Operating की जगह पे आप यूज भी कर सकते हैं कि यूजिंग फोन, ऐसा भी बोल सकते हैं आप। ठीक है, नेक्स्ट वाला है तुम खाना पकाने में लगे हुए हो। ठीक है, अब इसको कैसे बोलेंगे, सिंपल सी बात है, you are engaged in cooking. तो देखिए बहुत इजी है, लगे रहना का अंग्रेजी होता है इंगेज्ड इन। जैसे वह टीवी देखने में लगी हुई है या हम लोग अंग्रेजी सीखने में लगे हुए हैं। तो गाइज I hope कि आपको ये अच्छी तरह समझ में आ गया होगा कि इसको अंग्रेजी में हम कैसे बोलना है, कैसे यूज करना है। तो कुल मिलाकर कहा जाए तो लगे रहना या लगे रहना का जो अंग्रेजी होता है वो ये होता है कि इंगेज्ड इन। I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा।
गाइज नेक्स्ट वाला है वो ये है, चाहे कुछ भी हो जाए। अक्सर हम लोग बोलते हैं कि चाहे कुछ भी हो जाए मैं यह काम करूंगा, चाहे कुछ भी हो जाए मैं तुमको पीटूंगा, चाहे कुछ भी हो जाए मैं आपकी सहायता करूंगा। इस तरह से बहुत सारे सेंटेंस बोले जाते हैं। तो यहाँ पर सवाल यह है कि चाहे कुछ भी हो जाए, इसको अंग्रेजी में कैसे बोलते हैं? सिंपल सी बात है, इसको हम बोलते हैं नो मैटर व्हाट हैपेंस। ठीक है, चाहे कुछ भी हो जाए, नो मैटर व्हाट हैपेंस। अब इसको सेंटेंस में कैसे बोलेंगे? तो यहां पर है चाहे कुछ भी हो जाए मैं अंग्रेजी सीखूंगा। तो चाहे कुछ भी हो जाए, देखिए एक फ्रेज ही है, इसका होता है नो मैटर व्हाट हैपेंस। तो हम बोल देंगे नो मैटर व्हाट हैपेंस, उसके बाद क्या है, मैं अंग्रेजी सीखूंगा, तो क्या हो जाएगा, I will learn English. देखिए चाहे कुछ भी हो जाए मैं अंग्रेजी सीखूंगा, इसको हम बोलेंगे no matter what happens I will learn English. Next है चाहे कुछ भी हो जाए मैं तुम्हें सबक सिखाऊंगा। सिंपल सी बात है, क्या बोलेंगे, नो मैटर व्हाट हैपेंस, मैं तुम्हें सबक सिखाऊंगा, तो होता है I will teach you a lesson. ठीक है, मैं तुम्हें सबक सिखाऊंगा, ये भी एक तरह से फ्रेज है, मुहावरा है, जिसका इसका होता है I will teach you a lesson. तो चाहे कुछ भी हो जाए मैं तुम्हें सबक सिखा कर रहूंगा या सिखाऊंगा, इसको बोलेंगे no matter what happens I will teach you a lesson. इसी प्रकार अब नेक्स्ट एग्जांपल है, चाहे कुछ भी हो जाए मैं तुमसे बात नहीं करूंगा। सिंपल सी बात है, बोल देंगे नो मैटर व्हाट हैपेंस, ठीक है, मैं तुमसे बात नहीं करूंगा, तो क्या हो जाएगा, I will not talk to you. ठीक है, तो देखिए काफी इजी है। अब ठीक इसी प्रकार चाहे कुछ भी हो जाए तुम वहां नहीं जाना। अब इसको कैसे बोलेंगे, बस आपको इसको क्या करना है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है कि इसको अंग्रेजी में हम कैसे बोलेंगे। एंड आई होप कि आपको ये समझ में आ गया होगा कि चाहे कुछ भी हो जाए का अंग्रेजी जो होता है वो ये होता है no matter what happens. Next वाला है गाइज, वो ये है बस यही बाकी था। अक्सर बोलते कि बस यही बाकी था कहने को, बस यही बाकी था देखने को, बस यही बाकी था सोचने को, बस यही बाकी था करने को, अक्सर ऐसा बोलते हैं। तो यहाँ सवाल ये है कि बस यही बाकी था, इसको अंग्रेजी में हम कैसे बोलेंगे? बस यही बाकी था, इसका जो होता है वो होता है Only that was left to. अब देखिए यहां पर बस यही बाकी था, only that was left to. अब उसके बाद टू के बाद क्या आएगा, तो बोलने को टू टू टेल, टू रोने को माने कि रोने को तो टू वीप। ठीक है, जैसे मान लीजिए बस यही बाकी था कहने को, तो सिंपल सी बात है, आप बोलेंगे only that was left to say. ठीक है, तो गाइज यहां पर देखिए बस यही बाकी था कहने को, only that was left to say. Next example है बस यही बाकी था देखने को। ठीक है, तो क्या हो जाएगा, only that was left to see. ठीक है, बस यही बाकी था देखने को, only that was left to see. Next example है बस यही बाकी था करने को। ठीक है ना, और कुछ काम नहीं मिला, बस यही बाकी था तुमको करने को, तो क्या बोलेंगे, only that was left to do. ठीक है, तो देखिए काफी इजी है, बस यही बाकी था का अंग्रेजी हम बोलेंगे only that was left to. अब जैसे कि मान लीजिए बहुत सारे आते हैं कि कहने को, बोलने को, सोचने को, बताने को, ठीक है, इस तरह से बहुत सारे सेंटेंस आते हैं। तो आप बेधड़क आप इसको सेंटेंस में इंग्लिश में बोल सकते हैं। बस यही बाकी था का अंग्रेजी जो होता है only that was left to. ठीक है, तो गाइज आज के वीडियो में बस इतना ही। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, और हाँ, अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं हर हफ्ते हफ्ते में दो तीन वीडियो तो ला ही देता हूं इस चैनल पे, जिससे कि आपको अंग्रेजी सीखने में काफी क्या होता है, हेल्पफुल होता है। तो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और धमाकेदार वीडियो के साथ। तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।